Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे NExT एग्जाम के बारे में। NExT एग्जाम कब से इंप्लीमेंट होगा उसके बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ NMC ने अभी 2024-25 के लिए और 25-26 के लिए MBBS का करिकुलम जारी कर दिया है, तो उसके बारे में भी हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं NExT एग्जाम के बारे में। तो आप सभी को ये पता है कि NExT एग्जाम अभी सभी के लिए ये नेसेसरी हो गया है। ये एक लाइसेंस एग्जाम है, यानी कि आपको MBBS कंप्लीट करने के बाद में NExT एग्जाम देना होगा, तभी आपको डिग्री मिलेगी। ये NExT एग्जाम दो एग्जाम होते हैं, NExT वन और NExT two. NExT one exam university exam के तुरंत बाद इंटर्नशिप से पहले लगेगा। जो इसको पास करेगा वही कैंडिडेट इंटर्नशिप कर पाएगा और इंटर्नशिप कंप्लीट करने के बाद में NExT एग्जाम टू होगा, वो प्रैक्टिकल एग्जाम होगा और उसको सिर्फ पास करना ही होता है। और जो पीजी में admission होंगे वो पीजी के admission NExT वन के थ्रू ही होंगे। तो ये NExT एग्जाम कब होगा और इसमें आगे करिकुलम में क्या-क्या है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम 2024-25 के लिए एक बार टाइम टेबल देख लेते हैं MBBS का कि कौन से मंथ से स्टार्ट होके कौन से मंथ में एंड होगा और ये कब NExT एग्जाम प्रपोज्ड है इसका। तो सबसे पहले देखो यहाँ पर 14 अक्टूबर से स्टार्ट है ये, हालाँकि ये सेशन तो फर्स्ट अक्टूबर से ही स्टार्ट है, लेकिन इसमें एक महीना कंप्यूटर फंडामेंटल course चलता रहता है, तब तक admission कंप्लीट हो जाते हैं। यानी कि इस बार 30 अक्टूबर को admission कंप्लीट होंगे। तो जो सुचारू रूप से स्टडी चलेगी फर्स्ट ईयर की, MBBS फर्स्ट ईयर की इस साल के लिए 2024 के लिए, वो फर्स्ट नवंबर से ही होगी। तो इसमें 14 अक्टूबर दे रखा है स्टार्टिंग की डेट, तो 14 अक्टूबर से यहाँ हम लगाते हैं कि जो फर्स्ट मंथ में है 14 अक्टूबर को वन मंथ यहाँ कंप्लीट दिखाया है इन्होंने। अभी इसमें नवंबर, दिसंबर, जनवरी, ये जो फर्स्ट फेज है ये फर्स्ट फेज एंड हो जाएगा सितंबर 2025 को। ये सितंबर 2025 को एंड हो जाएगा फर्स्ट ईयर और इसकी एग्जाम लग जाएगी, रिजल्ट भी आ जाएगा सितंबर में इसका। यानी ये जो अभी MBBS का जो सिलेबस है वो चार पार्ट में बांटा गया है, phase one, phase two, phase three के पार्ट वन और फेज थ्री का पार्ट टू। तो ये जो तीन हैं, फेज वन, फेज टू और फेज थ्री का पार्ट वन, ये ट्वेल्थ मंथ के हैं और जो लास्ट में है वो 18 मंथ का है, क्योंकि जो फाइनल ईयर है उसमें काफी सारे सब्जेक्ट होते हैं, 19 सब्जेक्ट्स आते हैं, इसमें काफी स्टडी करनी पड़ती है। तो ये स्टूडेंट के लिए अच्छा हो गया कि 18 मंथ का हो गया। पहले ये 12 मंथ का हुआ करता था, जिसमें स्टूडेंट को काफी परेशानी यानी काफी ज्यादा पढ़ाई करनी पड़ती थी और एग्जाम भी नजदीक आ जाती थी, पढ़ने के लिए समय कम मिलता था। लेकिन इस बार पिछले साल से ही ये 18 मंथ का कर रखा है, इसलिए स्टूडेंट के लिए ये फायदेमंद है।
तो ये फ़र्स्ट फ़ेज़ एंड हो जाएगा 25 को, यानी कि सितंबर 25 तक रिज़ल्ट आ जाएगा इसका। इसके बाद में फ़ेज़ टू स्टार्ट हो जाएगा अक्टूबर से अक्टूबर से second अक्टूबर से फ़ेज़ टू स्टार्ट हो जाएगा, यानी second ईयर स्टार्ट हो जाएगा 2024 बैच का। और ये सितंबर में फ़ेज़ टू खत्म हो जाएगा, रिज़ल्ट आ जाएगा 2026 को 26 में सितंबर में रिज़ल्ट आ जाएगा और अक्टूबर से अक्टूबर से फ़ेज़ थ्री स्टार्ट हो जाएगा। फ़ेज़ थ्री का पार्ट वन स्टार्ट हो जाएगा, पार्ट वन स्टार्ट हो जाएगा और ये पार्ट वन एंड होगा सितंबर में ही, सितंबर में एंड होगा सितंबर 27 में, यानी 2027 सितंबर में पार्ट थ्री कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद 18 मंथ बचेंगे, उसके बाद 18 मंथ बचेंगे, वो 18 मंथ आपके कंप्लीट हो जाएँगे मार्च 2028 में, मार्च 28 में, मार्च 28 में ये 18 मंथ खत्म होके MBBS कंप्लीट हो जाएगा इस बैच का और मार्च में ही NExT एग्ज़ाम लगेगा। मार्च के मंथ में NExT एग्ज़ाम लगेगा स्टेप वन। स्टेप वन वो एग्ज़ाम है जिसमें स्टूडेंट के लिए इंटर्नशिप के लिए पास करना होता है, डिग्री के लिए पास करना होता है, साथ में पीजी का सिलेक्शन भी इसी स्कोर से होगा, पीजी admission भी इसी स्कोर पर होगा, इसलिए NExT वन आपको पास करना है। और फिर इंटर्नशिप शुरू हो जाएगी ये, और इंटर्नशिप खत्म हो जाएगी मार्च में। मार्च में इंटर्नशिप खत्म हो जाएगी तो उसके बाद में NExT टू एग्ज़ाम लगेगा जो सिर्फ़ पास पास करने के लिए ही होगा। तो ये करिकुलम है 2024-25 के लिए जो मैंने आपको बताया है। इसके बाद में 26 के लिए भी ऑलरेडी दे दिया है, 2025-26 के लिए भी करिकुलम दिया है जिसमें कंडीशनें सेम ही हैं जो उसमें कंडीशन थी। एक महीने पहले कर दिया है ये, यानी कि एक महीने एडवांस कर दिया है इसको। ये पहले एक महीने लेट हो रहा था तो एक महीने एडवांस कर दिया है। ये एक महीने कम करते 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 ये आगे वाले टाइम में ये पहले वाले शेड्यूल पर ही आ जाएगा MBBS का जो प्रोग्राम है वो। तो ये 2025 बैच के लिए है, ये 2025 बैच के लिए है, 2025 बैच के लिए है, यानी कि अगस्त में फ़ेज़ वन स्टार्ट हो जाएगा 2025 में, 2025 में फ़ेज़ वन स्टार्ट हो जाएगा अगस्त में, और ये अगस्त में खत्म हो जाएगा 2026 को। 2026 को अगस्त में first year second year start हो जाएगा, यानी कि second ईयर खत्म हो जाएगा, थर्ड ईयर स्टार्ट हो जाएगा, और फिर फ़ेज़ थ्री स्टार्ट हो जाएगा 27 में, और 28 में 28 में स्टार्ट हो जाएगा ये ट्वेंटी नाइन में, ट्वेंटी नाइन में फरवरी में, ट्वेंटी नाइन फरवरी में NExT एग्ज़ाम लग जाएगा यहाँ पर। ट्वेंटी नाइन फरवरी में NExT एग्ज़ाम लग जाएगा यहाँ पर, स्टेप वन। उसके बाद इंटर्नशिप स्टार्ट हो जाएगी और ये इंटर्नशिप खत्म हो जाएगी फरवरी में। फरवरी में खत्म होने के बाद में नेक्स्ट टू एग्ज़ाम लग जाएगा जो सिर्फ़ पास करने के लिए है। तो ये 25-26 बैच के लिए है ये। तो ये तो कंफर्म है कि NExT एग्ज़ाम इस बैच से इन बैचों में लगेगा। अब ये NExT एग्ज़ाम कब से स्टार्ट होगा, कब कौन से बैच से शुरू होगा, तो आपको पता है 2019 में, 2019 में इसको प्रपोज्ड किया था, 2019 बैच से लगना था, लेकिन स्टूडेंट ने काफी अपोज किया था इसके बारे में, तो ये 2019 से तो कैंसिल हो गया है। 20 का अभी प्रोग्राम नहीं है ऐसा, क्योंकि 20 में अगर होना था तो अभी तक हो जाता, इसलिए 20 बैच से स्टार्ट होने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। लेकिन ये NExT एग्ज़ाम 21 बैच से स्टार्ट होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है, 21 बैच से। ये मैं आपको 21 बैच का पूरा का पूरा करिकुलम बता देता हूँ यहाँ। और 21 बैच में यहाँ नेक्स्ट प्रपोज्ड है, यहाँ पर बाकायदा नेक्स्ट का लिखा हुआ है 21 बैच से। 20 तक ऐसा कुछ भी नहीं था NExT एग्ज़ाम के लिए, लेकिन 21 बैच से NExT एग्ज़ाम का शेड्यूल दे रखा है, तो ये 21 बैच से लागू होने की पॉसिबिलिटी है। 21 बैच से जब इंप्लीमेंट होगा तो ये 2026 में होगा, 2026 अप्रैल में होगा। पहला जो NExT एग्ज़ाम है वो 2026 अप्रैल में होगा, यानी 24 में तो अभी हो ही नहीं रहा है बिल्कुल भी। 25 में भी NExT एग्ज़ाम होने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, लेकिन 2026 मार्च में पहला NExT एग्ज़ाम लगने की पॉसिबिलिटी है। ये NMC ने पहले ही क्लियर कर रखा है अपने करिकुलम में, अपने प्रोग्राम में, MBBS के प्रोग्राम में दिया हुआ है इसमें पूरा। 2026 अप्रैल में NExT एग्ज़ाम लागू होगा, 2026 में NExT एग्ज़ाम लागू होगा, पहला NExT एग्ज़ाम 2026 में लागू होगा ये। और कौन से बैच से होगा? ये 21 बैच से लागू होगा। जो 21 बैच है वो फरवरी मार्च 2022 से स्टार्ट हुआ था और इसी बैच से ये NExT एग्ज़ाम लागू होगा। तो ये NMC की तरफ से एक अपडेट ही है कि NExT एग्ज़ाम कब से लागू होगा, मैंने आपको प्रूफ के साथ बता दिया है। 2020 बैच से लागू नहीं हो रहा है, 2021 बैच से लागू होने की ये पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है यहाँ पर अकॉर्डिंग टू NMC करिकुलम। तो ये जानकारी थी NExT एग्ज़ाम के बारे में। बाकी अपडेट्स के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।